आज की ये कहानी है रघुराज प्रताप सिंह और Raja Bhaiya की। इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे। ये अभी तक आप देख सात बार विधायक बन चुके हैं। पहली बार आप देखिए जब 26 साल के थे तब ये विधायक बने थे, mla बने थे। और आप सभी जानते होंगे कि mla का चुनाव, विधायक का चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी होगी तो आपका वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। और अगर आपकी उम्र 25 साल हो गई है तो आप लोग विधायकी का चुनाव भी लड़ सकते हैं, क्योंकि विधायकी के लिए कम से कम उम्र आपकी 25 साल होनी चाहिए। तो चलिए आज हम लोग Raja Bhaiya के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं। इन्हें आप लोग और देख लीजिए पिक्चर, ये आप देखिए इनकी पत्नी है। अभी आप देखिए पत्नी के साथ तलाक को लेकर भी काफी चर्चा में बने हुए हैं। और इससे पहले भी आप देखिए जितने राजनीतिक कारण के कारण भी ये चर्चा में रहते हैं, उतना ही इनसे विवाद भी जुड़े रहते हैं। इनकी दो बेटियां और दो बेटे हैं। ये आप देखिए इनकी पत्नी है और ये आप देखिए इनके पिता हैं। तो अगर हम लोग इनकी बात करें तो उत्तर प्रदेश की बात हो रही है, यह हमारा प्यारा भारत है। भारत में आप देखेंगे तो ये उत्तर प्रदेश देखने को मिलेगा, लखनऊ इसकी राजधानी आपको देखने को मिलेगी। और आप देखेंगे कि इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है उत्तर प्रदेश की। राज्यों में बिहार हो गया, झारखंड हो गया, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड से लगती है। और एक केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली से लगती है। इसे 24 जनवरी 1950 में राज्य बनाया गया था। और विधानसभा में 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें हैं। और इसका क्षेत्रफल 2,40,928 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। और आप देखिए कि निर्दलीय विधायक बनना बड़ी बात होती है, और तो छोड़िए निर्दलीय विधायक बनना और फिर मंत्री बनना ये और बड़ी बात हो जाती है। तो आप देखेंगे कि रघुराज प्रताप सिंह उर्फ Raja Bhaiya का जन्म 31 अक्टूबर 1967 को प्रतापगढ़ के भदरी रियासत में हुआ था। इनके पिता का नाम उदय प्रताप सिंह और माता का नाम मंजुल राजे। इनके दादा राजा बजरंग बहादुर सिंह और जो स्वतंत्रता सेनानी और हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल भी रहे हैं। रघुराज के पिता राजा उदय प्रताप सिंह विश्व हिंदू परिषद और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के मानद पदाधिकारी भी रह चुके हैं। अगर हम लोग आरएसएस की बात करें तो आप देखते हैं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की बात करें, जिसकी स्थापना आप देखते हैं कि 27 कब हुई थी, 27 सितंबर 1925 में नागपुर में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। कि केशव बलिराम हेडगेवार इसके फाउंडर थे और हिंदू राष्ट्र हिंदुत्व की बात करता है ये संगठन। और वहीं अगर हम लोग विश्व हिंदू परिषद की बात करें तो आप देखें इसकी स्थापना 29 अगस्त 1964 में हुई थी, तो उससे भी इनके पिता जुड़े रहे। इनकी माता मंजुल राजे भी एक शाही परिवार की हैं और raja Bhaiya अपने परिवार के पहले ऐसे सदस्य थे जिन्होंने पहली बार राजनीतिक क्षेत्र में प्रवेश किया था। और रघुराज प्रताप सिंह और raja Bhaiya का विवाह बस्ती रियासत की राजकुमारी भानवी देवी से हुआ। इनके दो पुत्र शिवराज और ब्रजराज हैं, दो पुत्रियां राधवी और ब्रजेश्वरी है, ये आप लोग याद रखिएगा। उन्हें आप देखिए घुड़सवारी, शूटिंग, प्लेन उड़ाना, जंगल सफारी, शिकार करने का भी शौक है। और raja Bhaiya ने साल उन्नीस सौ नवासी में लखनऊ विश्वविद्यालय से ग्रेजुएशन किया हुआ है। और इनकी राजनीतिक पार्टी जनसत्ता पार्टी लोकतांत्रिक है। इसकी स्थापना नवंबर 2018 में की इन्होंने। इससे पहले आप देखिए निर्दलीय चुनाव जीतते रहे हैं। साल उन्नीस सौ तिरानवे के बाद से कुंडा और raja Bhaiya एक दूसरे के पूरक बन चुके हैं। साल उन्नीस सौ तिरानवे में शुरू हुआ जीत का क्रम साल 2022 तक लगातार जारी है और चुनाव दर चुनाव उनके जीत का मार्जिन भी बढ़ता गया। हालांकि इस साल जो 2022 में चुनाव हुआ था ना विधानसभा का उत्तर प्रदेश में, इसमें विधानसभा चुनाव में उनका मार्जिन पहले से कम हो गया था, क्योंकि आप देखिए समाजवादी पार्टी ने अपना उम्मीदवार उतार दिया था। और ये आप देखिए raja Bhaiya की सबसे बड़ी खासियत ये रही है कि वो निर्दलीय जीतने के बावजूद मंत्री पद हासिल कर लेते थे। और यूपी की राजनीति में जिस समय जैसी करमट ली है, raja Bhaiya ने अपने आप को उस हिसाब से ढाल लिया। और उन्नीस सौ छियानवे की विधानसभा चुनाव में जिस कल्याण सिंह ने उन्हें कुंडा का गुंडा बताकर लोगों से उन्हें हराने की अपील की थी, चुनाव के बाद वो उनकी कैबिनेट में नजर आए थे, कैबिनेट मंत्री बने थे उन्हें उन्हीं के साथ। और बीजेपी में राजनाथ सिंह का कद बढ़ने के बाद वो उनके करीब ही चले गए और उनकी सरकार में भी मंत्री रहे। बीजेपी के सत्ता से बाहर होने के बाद एक बार फिर उन्होंने अपना सियासी आका बदला और मुलायम सिंह यादव के करीब चले गए, और जिसके कारण वो पहले मुलायम सिंह यादव की कैबिनेट में रहे, फिर उनके बेटे अखिलेश यादव की कैबिनेट में भी मंत्री रहे। यानी कि सरकार किसी की भी रही हो, मायावती छोड़कर सबसे इनके अच्छे संबंध रहे। कुंडा में परिवार का इनका रसूख भी कायम है। कुंडा की स्थिति स्थित raja Bhaiya के आवास को बैंती कोठी बैंती कोठी कहा जाता है, जहां पर पहले उनके दादा, फिर पिता और अब वो जनता दरबार लगाया करते हैं। आज भी सप्ताह में दो बार ये दरबार लगता है और जिसमें बड़ी संख्या में फरियादी भी जुटते हैं। न्यायतंत्र भी सुलभ होने के बावजूद अभी भी वहां की जनता कोर्ट कचहरी के चक्कर लगाने के बजाय raja Bhaiya की अदालत में न्याय के लिए पहुंचती है। उनके दरबार में जमीन, परिवार से लेकर तमाम तरह के विवाद के मामले आते हैं, जिनका न्यायपूर्वक वो निपटारा भी करते हैं। और raja Bhaiya के इसी बेंती कोठी आवास के पीछे 600 एकड़ का तालाब भी है, जिसके बारे में कई खौफनाक किस्से भी मशहूर हैं, आप लोग सुनते रहते होंगे। माना जाता था कि उस तालाब में raja Bhaiya ने घड़ियाल पाल रखे थे, यानी कि आप देखेंगे कि अपने दुश्मनों को उसी तालाब में फेंक देते थे, ऐसी कहानियां कही जाती थी। लेकिन इन, इनका इंटरव्यू कई बार आपने देखा होगा और इसे उन्होंने नकारा है इसे। और इस तालाब से एक बार नरकंकाल भी मिलने के बाद इन अफवाहों ने और जोर पकड़ ली थी। हालांकि raja bhaiya इन बातों, इस बात को लोगों का मानसिक दिवालियापन बताते हैं। वो बताते हैं कि एक बार 1990 के दशक में पूर्व पीएम चंद्रशेखर के सामने बिहार के पूर्व सीएम लालू प्रसाद यादव ने उनसे तालाब में घड़ियाल रखने की बात पूछी थी। मायावती की सरकार में उन पर बड़ा सिकंजा कसा गया था। सिकंजा raja bhaiya का यूपी की राजनीति में बसपा सुप्रीमो मायावती के 36 का आंकड़ा रहा है और मायावती ने अपने शासनकाल में raja bhaiya और उनके पिता को अपहरण धमकाने के मामले में जेल भी भेज दिया था। पिता के महल और भदरी कोठी पर पुलिस के छापे भी पड़े थे। मायावती सरकार ने raja bhaiya पर पोटा जैसा का-, कठोर कानून भी लगा दिया था। उन पर गैंगस्टर एक्ट के तहत भी मामला दर्ज हुआ था। हालांकि मुलायम सिंह यादव की सरकार आने के बाद उन पर लगे पोटा कानून की धाराओं को खत्म कर दिया गया था और raja bhaiya जेल से छूट गए थे। तब उनके समर्थकों ने नारा भी लगाया था, जेल का ताला टूट गया, raja bhaiya छूट गया। और इनसे विवादों की भी बात करें तो आप देखिए विवादों का भी नाता रहा है। सन 2002 में भारतीय जनता पार्टी बीजेपी के विधायक पूर्ण सिंह बुंदेला ने raja bhaiya के खिलाफ कथित रूप से अपहरण और धमकी देने का आरोप में प्राथमिकी भी दर्ज कराई थी और जिसके चलते raja bhaiya को गिरफ्तार भी किया गया था। और उसके बाद उन्हें अपने पिता उदय प्रताप सिंह और चचेरे भाई अक्षय प्रताप सिंह के साथ आतंकवाद अधिनियम पोटा के तहत जेल भी भेजा गया था। फिर आप देखेंगे कि 2003 में जब मुलायम सिंह यादव की सत्ता में आए तब मुलायम सिंह यादव ने 25 मिनट के भीतर raja bhaiya के खिलाफ सभी पोटा आरोपों को हटा दिया था। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने राज्य सरकार को पोटा आरोपों को खारिज करने से मना कर दिया था। इसके बाद वह सरकार में एक शक्तिशाली व्यक्ति बन गए। लेकिन एक पुलिस अधिकारी आर एस पांडे ने, जिन्होंने raja bhaiya के घर पर छापा मारने का नेतृत्व किया था, उनके ऊपर गंभीर आरोप लगाए। उनके खिलाफ एक मुहिम भी छेड़ी। बाद में सड़क दुर्घटना में आर एस पांडे की मौत भी हो गई थी। तो इससे भी आप देखते विवाद इनसे जुड़ा हुआ है। अपने लंबित आपराधिक मामलों के बावजूद वह 2004 में यूपी सरकार में खाद्य और नागरिक आपूर्ति मंत्री भी बने थे। 2013 की बात है, 3 मार्च की डीएसपी जिया उल हक की हत्या कुंडा में ग्रामीण और पुलिस के बीच संघर्ष के दौरान हुई थी और एफआईआर में परवीन डीएसपी की पत्नी ने आरोप लगाया कि उनके पति की हत्या raja bhaiya के गुंडों ने की और जिसके चलते उन्हें कुंडा नगर पंचायत के अध्यक्ष गुलशन यादव, raja bhaiya के प्रतिनिधि हरिओम श्रीवास्तव और raja bhaiya के चालक गुड्डू सिंह को प्रमुख आरोपी के रूप में नामित किया गया था। और बाद में 1 अगस्त 2013 को सीबीआई ने raja bhaiya को क्लीन चिट दे दी थी। सीबीआई यानी कि सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन की बात हो रही है और इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1963 में हुई थी। ठीक है, और अभी आप देखिए पत्नी से तलाक के कारण चर्चा में बने हुए हैं। raja bhaiya ने तलाक याचिका में आरोप लगाया कि भानवी सिंह ने ससुराल छोड़ दिया है और वापस आने से इनकार कर दिया है। और रघुराज प्रताप सिंह की ओर से पत्नी से तलाक के लिए 2022 में याचिका दायर की गई थी। तो ये शॉर्ट कहानी आप लोग कह सकते हैं raja bhaiya की है। और भी किसी के बारे में जानने की दिलचस्पी है तो आप उसका नाम बता सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे। ठीक है,